हेलो, मैं हूं आलोक सर, स्वागत है आप सभी का हमारी इस educational YouTube channel Headway online tutorial में। आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि English हमारे डेली लाइफ में कितनी यूज़फुल है। आज छोटे बड़े जॉब पर्सन से लेकर घरेलू महिलाओं तक को English की ज़रूरत महसूस हो रही है, क्योंकि आप बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स यूज करते हैं, आप व्हाट्सएप, मैसेंजर, Facebook और बहुत सारे social media से भी जुड़े हुए हैं, तो आपको कहीं ना कहीं English फेस करना ही पड़ता है यदि आपने पढ़ाई छोड़ दी है तो भी। तो मैं आपको अपने इस चैनल के माध्यम से स्पोकन English सिखा रहा हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही छोटे छोटे सेंटेंसेस बताऊंगा जिसका आप डेली लाइफ में यूज करते हैं, जैसे लेटना, थप्पड़ मारना, कोचना, गुदगुदाना, चिढ़ाना। ये ऐसे वर्ड्स हैं जिसका आप डेली लाइफ में बिल्कुल यूज करते हैं, चाहे आप बड़े हों, बच्चे हों या चाहे आप किसी भी एज ग्रुप के हों। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक बार मैं आपको फिर बता दूं, यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है वो अगर बेल आइकन को प्रेस नहीं किए तो बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मैं आगे भी और बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियोस लाते रहूँगा। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला वर्ड है प्रॉड। प्रॉड का मतलब होता है कोचना या चुभाना, चाहे पिन से हो चाहे नाखून से हो। He prodded her on her back, उसने उसके पीठ पर चुभाया। तो ये ऐसी गतिविधियां अक्सर क्लास के बीच में या बच्चों के बीच में देखने को मिलती है। क्या बच्चे एक दूसरे को नाखून से चुभा रहे हैं या पिन से, किसी भी चीज़ से अगर चुभा रहे हैं तो प्रॉड यूज़ कर सकते हैं। English में इसको बोलते हैं प्रॉड। नेक्स्ट है स्लैप। स्लैप का मतलब होता है थप्पड़ मारना। She slapped him, उसने उसे थप्पड़ मारा। नेक्स्ट देखते हैं, अगला है पिंस। पिंस मतलब होता है चिमटी काटना। चिमटी काटना। ही पिंच्ड माई चीक, उसने मेरे गाल पर चिमटी काटा। अगला है टीस। टीस का मतलब होता है चिढ़ाना। चिढ़ाना अक्सर बच्चों के बीच में या फिर बड़ों के बीच में अक्सर चलता रहता है। टीस, टीस को बोलते हैं चिढ़ाना। Rohan teases John, Rohan John को चिढ़ाता है। टीस के जगह में आप बुलिंग या फिर मॉक का भी यूज कर सकते हैं, उन दोनों का मतलब भी होता है चिढ़ाना, लेकिन टीस का यूज ज़्यादा होता है तो मैंने टीस लिख दिया है। नेक्स्ट, गीगल का मतलब होता है दांत दिखाना। इसका सेंटेंस देखते हैं, don't giggle during lecture. Lecture के दौरान दांत मत दिखाओ। कई बार ऐसा होता है कि लेक्चर वगैरह चलते रहता है तो कुछ बच्चे दांत दिखाते रहते हैं, तो उसको मना करने के लिए बोल सकते हैं don't giggle during lecture, या घर में भी बोल सकते हैं, या कोई भी दांत दिखा रहा है तो उसके लिए गीगल का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है टिकल। टिकल का मतलब होता है गुदगुदी करना। ही टिकल्स मी, वह मुझे गुदगुदी करता है। टिकल, टिकल का मतलब होता है गुदगुदी करना। नेक्स्ट है स्क्रैच। स्क्रैच का मतलब होता है खुजाना। Why are you scratching your head, तुम अपने सर को क्यों खुजा रहे हो। तो स्क्रैच मतलब समझ गए होगे खुजाना। स्क्रैच का मतलब खुरचना भी होता है। कोई चीज़ को अगर आप खुरच रहे हैं नाखून से तो उसके लिए स्क्रैच का यूज कर सकते हैं। अगला वर्ड देखते हैं कडल। कडल का मतलब होता है गोद में उठाना, चाहे बच्चा हो चाहे कुछ भी हो या तकिया ही क्यों ना हो, आप गोद में अगर उठा रहे हो तो उसको बोलते हैं कडल।
She cuddles her pup every time, वह अपने पपी को हर समय गोद पर उठाए रहती है। She cuddles her pup. अगला वर्ड है वेव। वेव का मतलब होता है हाथ हिलाना। इससे तो आप परिचित ही होंगे, आप मैसेंजर वगैरह में देखेंगे तो समवन वेविंग you इस टाइप का अगर लिखाता है तो आप समझ जाइए कि इसका मतलब होता है हाई करना या हाथ हिलाना। सेंटेंस देखते हैं, look there someone wave you, उधर देखो तुम्हें कोई हाथ दिखा रहा है, इसका मतलब तुम्हें कोई हाय बोल रहा है। ठीक है, अगला देखते हैं पंच। पंच मतलब होता है मुक्का। His punches are very powerful, उसका जो पंच है, मुक्का है, वो बहुत ही पावरफुल है, शक्तिशाली है। नेक्स्ट देखते हैं स्क्वीज। स्क्वीज का मतलब होता है निचोड़ना। Squeeze the lemon well, squeeze का मतलब होता है निचोड़ना। स्क्वीज the lemon well, नींबू को निचोड़ना या कुछ भी आप चीज़ें निचोड़ रहे हैं तो उसके लिए आप स्क्वीज का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है सॉब। सॉब का मतलब होता है सिसकना। सेंटेंस देखते हैं, she is sobbing a lot, वह बहुत ज़्यादा सिसक रही है। क्या होता है, बच्चों को आ, कभी कभी डांट पड़ती है या पनिशमेंट मिलती है तो वो रोने के बाद सिसकते हैं बहुत देर तक, उसको बोलते हैं सिसकना। रोने के बाद जो आवाज़ आती है उसको बोलते हैं सिसकना। उसके लिए English में वर्ड है सॉब। नेक्स्ट देखते हैं ले डाउन। ले डाउन का मतलब होता है लेटना। He lay down on the floor, वह जमीन पर लेट गया। ठीक है, लेटना को बोलते हैं ले डाउन। नेक्स्ट देखते हैं विस्क। विस्क का मतलब होता है फेंटना। She is whisking egg to make omelette, वह ऑमलेट बनाने के लिए अंडे को फेंट रहा है। या उसके लिए अगर आप कुछ भी यूज कर सकते हैं, कोई भी सेंटेंस, जैसे केक बनाने के लिए आप उसके मटेरियल को विस्क करते हो या कुछ भी अंदर चीज। नेक्स्ट है चर्न। चर्न का मतलब होता है बिलोना। I am churning curd. Curd को क्या करते हैं, बिलोते हैं, या दाल को भी चर्न करते हैं, चर्नर बोलते हैं दाल जो बिलोते हैं उसको। ये लास्ट है ड्राइव अवे। ड्राइव अवे का मतलब होता है भगाना। I had gone to drive away the monkey, मैं बंदर को भगाने गया था। तो इसका यूज़ आप कर सकते हो, चाहे आप किसी भी चीज़ को, खासकर आपके गार्डन में अगर कोई जानवर आ गया है या कुछ आ गया है तो उसको आप भगाने जाते हो तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो। चलिए आज का वीडियो यहीं ख़त्म करता हूँ। Thank you for watching.